हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका फिर से मेरी एक और नई वीडियो में। आज हम बनाएंगे हरी मिर्च के टिपोरे की सब्जी, जिसे बनाना बेहद आसान है और ये सिर्फ पाँच मिनट में बन करके तैयार होगी। बहुत ही tasty लगती है खाने में और बच्चों के अलावा घर में सबको बहुत ही पसंद आती है। आप चाहो तो इसे बेसन के साथ मिलाकर बना सकते हैं, आप चाहो तो इसको दही के साथ मिलाकर बना सकते हैं, लेकिन आज हम इसे कुछ थोड़ा सा अलग तरीके से बनाएंगे जो आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगा। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, यदि वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए आज मिलकर बनाते हैं बहुत ही ज़बरदस्त से इस हरी मिर्च के टिपोरे की सब्जी को। आज के बहुत ही ज़्यादा tasty इस हरी मिर्च के टिपोरे की सब्जी को बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए हरी भरी मिर्च। तो यहाँ पर फ्रेश हरी मिर्च हरी मिर्च हमको लेनी है। यहाँ पर मैंने 250 ग्राम से थोड़ा सा ज़्यादा हरी मिर्च ली है। इनको अच्छे से दो से तीन बार हमें धो लेना है। और अब हम क्या करेंगे, एक चाकू ले, एक कैंची ले लेंगे और इसका आगे का और पीछे का जो हिस्सा होता है उसको कैंची से कट कर देंगे। आप चाहो तो कैंची से भी कट कर सकते हैं और आप चाहो तो चाकू से भी इनकी कटिंग कर सकते हैं। तो यहाँ पर एक मिर्च को मैं कैंची से कट के कट करके दिखा रही हूँ। आपको अच्छा लगे तो आप इस तरीके से भी इसको कट कर सकते हैं और यदि आप इसको चाकू से कट करना चाहते हैं तो आप चाकू से भी इसको कट कर सकते हैं। मैंने एक ही मिर्च को काटा है, वैसे मैं सारी हरी मिर्च को कैंची सॉरी चाकू से ही कट करने वाली हूँ। आप देख सकते हैं थोड़ा सा मिर्ची को टेढ़ा पकड़ना है आपको और थोड़ा सा बढ़िया सा शेप आ जाएगा सारी मिर्ची। आप चाहो तो इनको सिंपल भी कटिंग कर सकते हैं। तो यहाँ पर सारी मिर्च को मैं चाकू से ही कटिंग करके और बढ़िया से अच्छे से तैयार कर लूँगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं सारी मिर्च को मैंने चाकू से ही कट किया है और ये लीजिए यहाँ पर सारी मिर्च को मैंने एकदम बढ़िया से कटिंग कर ली है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं सारी मिर्च को मैंने बढ़िया से कट करके और एक प्लेट में रख लिया है। आप देख सकते हैं कितने अच्छे से इनकी कटिंग हो गई है। अब हम क्या करेंगे, नीचे एक न्यूज एक पेपर रख देंगे और इसमें सारी हरी मिर्च को इसके ऊपर डाल देंगे। इससे क्या होगा, जो भी इसमें बीज हैं, काफ़ी सारे बीज रहते हैं हरी मिर्च के अंदर, तो इनको हमें हाथों से थोड़ा सा मसलना है जिससे कि बीज सारे बीज इसके नीचे रह जाएं अखबार के ऊपर। और अच्छे से इनको हाथों से मसलेंगे तो बीज ऑटोमेटिक ही इसमें नीचे चले जाते हैं। और थोड़ा सा हाथों से हिलाते हुए फिर से हमें इनको एक उसी प्लेट में रख लेना है। सारी मिर्च को हमें ऐसे ही उलट पुलट करते हुए हाथों से और प्लेट में रख लेना है सारी हरी मिर्च जो हमने कट करके रखी है। इससे क्या होगा, जो बीज रहते हैं हरी मिर्च में वो नीचे रह जाएंगे और काफ़ी सारे बीज आप देख सकते हैं इसके नीचे रह गए हैं, इनको हम फेंक देंगे। अब हम अब आप हरी मिर्च में देख सकते हैं बहुत कम मात्रा में बीज बचे हैं। तो फटाफट से चलते हैं गैस की तरफ। गैस पर मैंने रख दी कढ़ाई, एक बड़ा चम्मच हमने इसमें डाला है सरसों का तेल। तेल को अच्छे से गर्म होने देते हैं जब तक कि तेल में से धुआं ना निकले। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं तेल अच्छे से गर्म हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच जीरा। अच्छे से जीरे को चटकने देंगे, बढ़िया सी जीरा चटकने लगेगा। इसके बाद हम इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच राई। अच्छे से दोनों चीज़ों को चटकने देना है। जब जैसे ही दोनों चीज़ें चटकने लग जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोनों चीज़ें अच्छे से चटकने लग चुकी हैं। अब सारी हरी मिर्च को हम इसमें डाल देते हैं और बढ़िया से एक चम्मच से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर हरी मिर्च को हमें बढ़िया से तेल में मिक्स कर लेना है और इसको ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा पकने में। फटाफट से तीन से चार मिनट में हरी मिर्च अच्छे से पक जाती है। और आप देख सकते हैं सारी हरी मिर्च को मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है तेल के साथ, बिल्कुल बहुत ही बढ़िया से। अब हम क्या करेंगे, इसमें नमक डाल देंगे। तो आप टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें नमक डाल सकते हैं। मैंने आधा छोटा चम्मच नमक इसके अंदर डाल दिया है। अब हम इसमें डाल देंगे एक चौथाई हल्दी, एक चौथाई। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बिल्कुल थोड़ी सी मैंने हल्दी डाली है। आप देख सकते हैं यहाँ पर हरी मिर्च अच्छे से हरी मिर्च को हल्दी और नमक के साथ बढ़िया से मिक्स कर लेना है। और अब इसको हम ढक्कन बंद करके दो मिनट अच्छे से पकाएँगे, जिससे क्या होगा, थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाएगी हरी मिर्च और अच्छे से पक जाएगी। तो दो मिनट के बाद हम इसको देखेंगे कि हरी मिर्च हमारी कितने अच्छे से पक के तैयार हुई है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस हरी मिर्च को कच्ची है तो इनको ज़्यादा टाइम नहीं लगता पकने में, थोड़ा सा हमें आप देख सकते हैं इसको अच्छे से चला लेना है फिर से एक बार और। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अच्छे से हरी मिर्च पक चुकी है। तो इसमें हम काफ़ी और मसाले डालेंगे। आधा छोटा चम्मच हम इसमें डाल देंगे हींग, आधा छोटा चम्मच हम इसमें डाल देंगे अजवाइन। अजवाइन डाइजेशन सिस्टम के लिए बहुत ही बढ़िया रहती है और बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है हरी मिर्च का। आधा छोटा चम्मच हमने इसमें डाली है पीली वाली राई, बहुत बढ़िया टेस्ट आता है इसके डालने से। अच्छे से फिर से एक बार और सारी चीज़ों को बढ़िया से मिक्स कर लेंगे। और आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने बढ़िया से सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब फिर से हम इसको दो मिनट और ढक करके पकाएँगे, जिससे कि मिर्ची एकदम बिल्कुल बढ़िया से पक जाए। तो यहाँ पर मैंने सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब इसको दो मिनट फिर से और ढक करके पका लेते हैं। फिर से हम इसको दो मिनट के बाद देखेंगे हटा करके। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फाइनली हमारी हरी मिर्च एकदम बिल्कुल बढ़िया से पक करके तैयार हो गई हैं। बिल्कुल भी कच्चापन इनके अंदर नहीं रहा है। अब हम इसमें डालेंगे कुछ और मसाले, जिसमें आधा छोटा चम्मच हमने इसमें डाला है सौंफ का पाउडर। मैंने थोड़ा सा सौंफ को कूट लिया था। आधा छोटा चम्मच इसमें डालेंगे अमचूर पाउडर। बहुत बढ़िया टेस्ट आता है अमचूर पाउडर के डालने से, बहुत बढ़िया लगता है इससे, हरी मिर्च का टेस्ट बहुत बढ़िया आता है। आधा छोटा चम्मच हम इसमें डाल देंगे लाल मिर्च का पाउडर। वैसे हरी मिर्च है, ज़्यादा तीखी नहीं है, इसलिए मैंने आधा छोटा चम्मच डाला है। आधा छोटा चम्मच हम इसमें डाल देंगे धनिया पाउडर। अच्छे से सारी चीज़ों को बढ़िया से मिक्स कर लेंगे और एक चुटकी भर हम इसमें डाल देंगे गरम मसाला। अब हमें सारी चीज़ों को बढ़िया से अच्छे से मिक्स कर लेना है और दो से तीन मिनट हमें इनको और अच्छे से पका लेना है सारे मसालों के साथ बढ़िया से मिक्स करते हुए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सारे मसालों को मैंने एकदम बिल्कुल बढ़िया से अच्छे से मिक्स कर लिया है।
और एकदम बिल्कुल अच्छे से सारे मसालों के साथ मिर्ची अच्छे से पक चुकी है। तो अब मैं इसमें डालूँगी फ्रेश दूध की मलाई। तो मैंने आज के ताज़ा दूध की जो मलाई थी उसको मैंने दो छोटे चम्मच निकाल लिया है। आप चाहो तो इसमें दही भी डाल सकते हैं, आप चाहो तो बेसन भी डाल सकते हैं, लेकिन आप एक बार मलाई डाल करके बनाना, मज़ा आ जाएगा खाने के बाद आपको। आ, तो यहाँ पर दो छोटे चम्मच मैंने इसमें मलाई डाली है। अच्छे से फिर से मलाई के साथ एक बार और हरी मिर्च को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दो से तीन मिनट लगेंगे इसको, बस लास्ट स्टेप है। इसके बाद हमें इसमें और कुछ भी ऊपर से नहीं डालना है, सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करना है। तो आप देख सकते हैं हमारी हरी मिर्च एकदम बिल्कुल बहुत ही बढ़िया से बन करके तैयार है। अब हम गैस को बंद कर देते हैं और इसको एक अलग प्लेट में निकालेंगे, क्योंकि हरी मिर्च को ज़्यादा नहीं पकाना, अच्छे से ये पक चुकी है। अब गैस बंद करके और इसको एक अलग प्लेट में निकाल लेंगे। तो ये लीजिए, बिल्कुल तैयार है हमारी राजस्थान की फेमस मिर्ची के टिपोरे की सब्जी। I hope आपको मेरा आज का ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक, कमेंट, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। फिर मिलूंगी एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए bye bye. Thank you for watching my video.